Hello friends, welcome to our channel Learn Stock Charts To Earn. दोस्तों, आज की वीडियो में हम एक ऐसे stock के बारे में डिस्कस करेंगे जिसका अगर हम ट्रेंड देखेंगे तो अच्छे खासे अप ट्रेंड में ट्रेड कर रहा है। अकॉर्डिंग टू स्विंग देखेंगे तो एक स्विंग लो पे हमें बाइंग का मौका नजर आ रहा है, उसी के साथ चार्ट पे हमें ब्रेकआउट भी दिखा है और फाइनली हम इस पे darvas box इंसर्ट करेंगे और उसके हिसाब से भी देखने की कोशिश करेंगे। दोस्तों, वीडियो कंटिन्यू करने से पहले कहना चाहूँगा कि अगर अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसी तरह के वीडियोस टाइमली बेसिस पे मिलने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और रेगुलर अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन को क्लिक कीजिए। दोस्तों, अगर आपको पोजिशनल ट्रेडिंग में इंटरेस्ट है तो आप हमारे चैनल की मेंबरशिप भी ज्वाइन कर सकते हैं। सब्सक्राइब बटन के बाजू में एक ज्वाइन बटन है, उस पर क्लिक कीजिएगा, एक शॉर्ट वीडियो ओपन हो जाएगा, वहां से आपको रिस्पेक्टिव इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो चलिए देख लेते हैं दोस्तों यहाँ पे stock सिलेक्शन के लिए, और अभी जो भी stock का हम एनालिसिस करने वाले हैं उसके लिए जो भी डेस्कटॉप ट्रेडिंग टर्मिनल का हमने इस्तेमाल किया है वो है एडलविस का टी एक्स थ्री का डेस्कटॉप ट्रेडिंग सॉफ्टवेयर। दोस्तों, अगर आपको एडलविस में डीमैट या ट्रेडिंग अकाउंट ओपन करना है तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी लिंक प्रोवाइड कर रहा हूँ, वहाँ से आप इसमें अकाउंट ओपन कर सकते हैं। तो आज के दिन के लिए हमने जो भी stock का सिलेक्शन किया है उसका नाम है वोल्टास। तो वोल्टास का डेली कैंडलस्टिक चार्ट हमने यहाँ पे ओपन किया। दोस्तों, अगर आपको यहाँ पे stock का नाम देखने में दिक्कत आ रही होगी तो वीडियो के टाइटल में आप stock का नाम देख सकते हैं। तो चलिए अभी वन बाय वन देख लेते हैं। ट्रेंड के हिसाब से अगर हम देखेंगे तो आपको दिखेगा कि stock यहाँ से अगर आप अच्छी तरह से ऑब्जर्व करेंगे तो कंटिन्यूस बेसिस पे अप ट्रेंड में ट्रेड कर रहा है। जब भी अप ट्रेंड में ट्रेड कर रहा है तो हायर टॉप हायर बॉटम बनाते बनाते ट्रेड कर रहा है, उसे हम स्विंग हाई और स्विंग लो भी कह सकते हैं। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो कुछ स्विंग बड़े बनते हैं, कुछ स्विंग के छोटे छोटे बनते हैं। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो इस तरह से स्विंग हाई स्विंग लो, फिर यहाँ पे स्विंग हाई स्विंग लो, फिर यहाँ पे कुछ स्विंग लोज ऊपर के साइड में भी बन रहे थे, लेकिन ज़्यादा गिरावट जब भी आ रही थी तो ट्रेंड लाइन पे स्विंग लो बनाकर उसमें फिर अपसाइड मूवमेंट आ रही थी। आप देख सकते हैं यहाँ पे भी फिर से ट्रेंड लाइन बना, ट्रेंड लाइन पे स्विंग लो बना दिया और फिर stock में अच्छी खासी मूवमेंट अपर साइड में। अभी मैंने कलेक्टिवली कुछ छोटे स्विंग को कंसिडर करते हुए इस तरह से एक डायरेक्टली बड़ा स्विंग मार्कआउट किया। अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो फिर से स्विंग हाई बन गया और रिसेंटली ही ट्रेंड लाइन पे स्विंग लो बनाने के बाद अभी उसमें अपर साइड में मूवमेंट आने लगी है। तो इसे अगर आप देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि stock कंटिन्यूस बेसिस पे ट्रेंड लाइन पे स्विंग लो बनाने के बाद उसमें अच्छी खासी मूवमेंट अपर साइड में आ रही है। तो ट्रेंड के हिसाब से आप ट्रेंड में ट्रेड कर रहा है और स्विंग के हिसाब से अगर हम देखेंगे तो ट्रेंड लाइन पे स्विंग लो बनाने के बाद अभी उसमें प्राइस एक्शन अपर साइड में आती हुई दिख रही है। तो ये ट्रेंड के हिसाब से हो गया। ब्रेकआउट के हिसाब से अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे जो एक इतना दायरा अगर मैं कंसिडर कर लेता हूँ और इस तरह से एक ट्रेंड लाइन मार्कआउट करता हूँ तो आपको दिखेगा कि जो भी दायरा हमने मार्कआउट किया है ये लास्ट वाली कैंडल ने वो दायरे को यानी कि ऊपर वाले रेजिस्टेंस लेवल को अच्छा खासा ब्रेकआउट दिया है, क्लोजिंग बेसिस पे ब्रेकआउट दिया है। तो ये ब्रेकआउट के हिसाब से भी हमें इसमें प्राइस एक्शन नजर आ रही है। अभी मैं फाइनली इस पे darvas box इंसर्ट करता हूँ उसके हिसाब से देखेंगे तो जो रिसेंट darvas box है यहाँ पे अगर आप दो darvas box यहाँ पे है तो लगभग उसकी अपर रीजन और लोअर रीजन लगभग एक ही जगह पे है। और अभी जिस तरह से ट्रेड कर रहा है तो ये रिसेंट darvas box के रेजिस्टेंस के यानी कि ऊपर वाले रीजन के आसपास ट्रेड कर रहा है।
अगर इसमें प्राइस एक्शन फर्दर बनते तो ये डेफिनेटली darvas box को भी ब्रेकआउट दे सकता है। तो darvas box के हिसाब से भी हमें प्राइस एक्शन यहाँ पे नजर आ रही है। दोस्तों अगर आपको darvas box trading strategy के बारे में इंफॉर्मेशन चाहिए तो ऊपर आई बटन में मैं वो पर्टिकुलर वीडियो की लिंक डाल रहा हूँ, वहां से आप darvas box trading strategy के बारे में इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। अब ये स्टॉक सिलेक्शन के पीछे के कुछ रीजन हो गए, अभी हम क्विकली देख लेते हैं। अगर ये पर्टिकुलर स्टॉक में हमें ट्रेड करना हो तो हम किस तरह से ट्रेड कर सकते हैं। अगर आपको कंफर्मेशन लेकर ट्रेड करना है तो ये कैंडल के हाई के ऊपर जाने के बाद आप आपका फर्दर डिसीजन ले सकते हैं। अभी मैं लास्ट क्लोजिंग प्राइस के हिसाब से बताने की कोशिश करता हूँ तो लास्ट क्लोजिंग प्राइस इसकी 1059 है, तो 1059 के आसपास हम इसमें पोजीशन बना सकते हैं। मान लीजिए हमारा ट्रेड गलत जाता है तो हमारा स्टॉप लॉस रहेगा। यहाँ पे एक स्विंग लो बना था जो कि 985 के आसपास है, तो 985 के नीचे अगर एक क्लोज आउट देता है तो वो हमारा स्टॉप लॉस रहेगा। टारगेट के लिए इमीडिएट बेसिस पे हमारा पहला टारगेट रहेगा 1125 के आसपास। अगर इसको ये ब्रेकआउट यानी कि ब्रेकआउट देता है क्लोजिंग बेसिस पे तो ये स्टॉक को, जैसे कि आपको पता है कि इसका बेसिक ट्रेंड अप ट्रेंड है, तो इसको ब्रेकआउट देगा क्लोजिंग बेसिस पे देगा, तो ये स्टॉक को हम मिड टू लॉन्ग टर्म के लिए हायर टारगेट के लिए भी होल्ड कर सकते हैं। तो इस तरह से मुझे रिस्पेक्टिव स्टॉक में प्राइस एक्शन नजर आ रही है। अभी मेरा ये वीडियो आप ऐसे हेल्प इस्तेमाल कीजिएगा और आपकी जो भी ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी है उसके साथ मर्ज करके आप आपका फर्दर डिसीजन ले सकते हैं। तो दोस्तों मुझे लगता है रिस्पेक्टिव वीडियो में हमने जो भी डिस्कस किया इससे आपको जरूर फायदा हुआ होगा। दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो से फायदा होता है तो मेक श्योर आप हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए और इसी तरह के वीडियोस टाइमली बेसिस पे मिलने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को क्लिक कीजिए। दोस्तों एज ए डिस्क्लेमर, इस चैनल पे हम जो भी डिस्कस करते रहते हैं वो पूरी तरह से एजुकेशनल पर्पज है, तो आप इस एजुकेशनल पर्पज ही ले लीजिएगा, इसको देखकर आप प्लीज़ ट्रेड मत कीजिएगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, थैंक यू।